Welcome to WHEELZ since 2020. Before we start, please subscribe and press the bell icon.
Hello everyone and welcome to my channel WHEELZ since 2020। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Audi A5 के बारे में। दोस्तों, ये ऑडी का अपकमिंग कार है Audi A5, जिसे ऑडी लॉन्च करने जा रहा है इसी साल 2020 में ही। दोस्तों, इसके बारे में खुद ऑडी ने अनाउंस किया था जब Audi Q2 launch हुई थी पाँच दिन पहले। ये ऑडी का Audi A5 Sportback है जो लॉन्च होने जा रहा है India में। आप लोग इसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं बाय नवंबर एंड तक India मार्केट में मिल जाएगा आप लोगों को। आज मैं आप लोगों को इस गाड़ी का कंप्लीट डिटेल रिव्यू बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप लोगों को हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब दोस्तों बात करते हैं इस गाड़ी के लुक की। ये गाड़ी का फ्रंट है, आप लोग देख सकते हैं आपके स्क्रीन पे डिस्प्ले कर दिया गया है। काफ़ी बोल्ड एंड स्टाइलिंग लुक दिया गया है। बोनेट पे काफ़ी सारे लाइन्स देखने को मिले गए, चार स्ट्रिक लाइन दिया गया है जो काफ़ी गाड़ी को एनहांस करता है लुक को। आप लोग को ऑडी ग्रिल देखने को मिलेगा ब्लैक कलर में। आप लोग देख सकते हैं आप लोगों को फॉग लैम्प के चारों तरफ आपको ब्लैक फिनिशिंग दिया गया है ब्लैक कलर में। आपको गाड़ी में L E D D R L दिया जाता है, L E D indicator and साथ ही साथ L E D headlamps with L E D fog lamps with headlamp washer provide किया जाता है फ्रंट में। आपको फ्रंट में कैमरा प्रोवाइड किया जाता है एंड फ्रंट में फ्रंट पार्किंग सेंसर भी प्रोवाइड की जाती है गाड़ी में। ओवरऑल एक काफ़ी बोल्ड एंड स्टाइलिश लुक दिया गया है गाड़ी को, आप लोग देख सकते हैं काफ़ी स्पोर्टी लुक प्रोवाइड किया गया है गाड़ी को। अब बात करें साइड प्रोफाइल की, तो दोस्तों ये गाड़ी का साइड प्रोफाइल है, आप लोग देख सकते हैं आपके स्क्रीन पे। सबसे पहले आपको जो व्हील्स दिए गए हैं इस गाड़ी में वो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं two forty five M M wide eighteen inch की व्हील्स दिए गए हैं अलॉय व्हील्स। और अगर आप लोगों का टॉप मॉडल आता है Audi A5 RS, उसमें आप लोगों को नाइनटीन इंच के अलॉय व्हील्स मिलेंगे जिनकी विड्थ होगी two fifty five M M. Alloy wheels के डिज़ाइन काफ़ी अच्छे हैं, आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी प्रीमियम अपील देता है ये गाड़ी को। अगर दोस्तों इन सब के साथ साथ गाड़ी की अगर रियर प्रोफाइल की बात करें तो रियर का लुक भी काफ़ी स्पोर्टी टाइप का दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। आपको डुअल एग्जॉस्ट प्रोवाइड किया जाता है गाड़ी में, डुअल रिफ्लेक्टर दिया गया है दोनों साइड में। आपको एलईडी लाइट दिया जाता है रियर में, rear LED light with dynamic turn indicator provide किया जाता है फ्रंट एंड रियर में, एंड एक रियर स्पॉइलर प्रोवाइड किया जाता है। रियर में आप लोगों को रियर पार्किंग सेंसर मिलेगा, rear view camera with guidelines के साथ प्रोवाइड किया जाती है एंड आप लोगों को रियर में रियर डिफॉगर भी प्रोवाइड किया जाता है गाड़ी में।
तो ये था दोस्तों गाड़ी का ओवरऑल एक्सटीरियर लुक। गाड़ी के इंटीरियर लुक के बारे में बात करने से पहले मैं आप लोगों को एक बार गाड़ी का डायमेंशन वगैरह बता देता हूँ। अगर दोस्तों गाड़ी की लेंथ की बात करें, इस गाड़ी का जो लेंथ आप लोगों को प्रोवाइड किया जाता है वो है आप लोगों का 4757 mm। इस गाड़ी का जो विड्थ आप लोगों को प्रोवाइड किया जाता है वो आप लोगों का 1843 mm। एंड इस गाड़ी में जो हाइट आप लोगों को प्रोवाइड की जाती है वो आप लोगों को प्रोवाइड की जाती है 1386 mm। और दोस्तों इस गाड़ी के अगर व्हील बेस की बात करें, वो व्हील बेस आप लोगों को 2750 mm का प्रोवाइड किया जाता है इस गाड़ी में। अब बात करें ग्राउंड क्लियरेंस की, तो इस गाड़ी में जो ग्राउंड क्लियरेंस आप लोगों को प्रोवाइड की जाएगी वो दोस्तों आप लोगों को 130 mm की ग्राउंड क्लियरेंस प्रोवाइड की जाती है इस गाड़ी में। बात करें इस गाड़ी के सस्पेंशन की, तो दोस्तों इस गाड़ी में आपको चारों सस्पेंशन जो मिलेंगे sports adaptive damping suspension provide की जाती है इस गाड़ी में। दोस्तों गाड़ी में आपको जो चारों ब्रेक्स मिलते हैं वो चारों ब्रेक डिस्क ब्रेक मिलते हैं एंड रीजनरेटिव ब्रेक मिलते हैं, यानी कि आप जब जब लोग ब्रेक लगाएंगे तब जो एनर्जी है यूज़ करेगा, हीट एनर्जी प्रोड्यूस होगा, उसे गाड़ी यूज़ करेगा। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर की। अगर दोस्तों गाड़ी के इंटीरियर की बात करें तो इसका इंटीरियर का लुक है आप लोगों के स्क्रीन पे डिस्प्ले कर दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। काफ़ी बोल्ड एंड स्टाइलिंग लुक दिया गया है गाड़ी को, काफ़ी हद तक सिमिलर है पिछले वाले मॉडल से, आप लोग देख सकते हैं। बस कुछ कॉस्मेटिक चेंजेस किए गए हैं। फीचर की बात करें, आप लोगों को डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, एक सेवन एट एट इंच का इंफोटेनमेंट स्क्रीन प्रोवाइड किया जाता है गाड़ी में। गाड़ी में आपको two zone climate control automatic AC provide किया जाता है। गाड़ी में आप लोगों को D cut steering wheel provide की जाती है। गाड़ी सिर्फ ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आएगी, एस्ट्रोनिक ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। गाड़ी में आप लोगों को 34 कलर का एम्बेड कलर ऑप्शन रहता है। आपका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है आपको फुली डिजिटल प्रोवाइड किया जाता है, जो फुली कस्टमाइजेबल है, आप लोग अपने हिसाब से उसे एडजस्ट कर सकते हैं। आपका जो एट इंच का एंटरटेनमेंट स्क्रीन दिया जाता है उसमें दोस्तों आप लोगों को एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले जैसे फीचर आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। एंड दोस्तों आप लोगों को गाड़ी में वायरलेस चार्जिंग का भी ऑप्शन रहता है, आप लोग फ़ोन को वायरलेस चार्ज कर सकते हैं। फ्रंट पे आप लोगों को दो चार्जिंग सॉकेट भी प्रोवाइड किया गया है, एक सिगरेट लाइटिंग भी प्रोवाइड की गई है। सेंटर आर्म रेस्ट बहुत कंफर्टेबल वाला प्रोवाइड किया गया है आप लोगों को। उसके नीचे भी आपको एक चार्जिंग पोर्ट मिलेगा। और अगर रियर वेंट की रियर की बात करें, रियर में आपको एसी वेंट्स प्रोवाइड किए जाते हैं, दो एसी वेंट, साथ ही साथ दो चार्जिंग पोर्ट भी प्रोवाइड की जाएगी रियर में। एंड एक आर्म रेस्ट प्रोवाइड किया जाएगा विद दो टू कप होल्डर्स के साथ आपको प्रोवाइड की जाएगी रियर में।
और अगर सीट्स की बात करें तो दोस्तों ये एक फाइव सीटर गाड़ी है, पाँच लोग इसमें आराम से बैठ सकते हैं। आपको गाड़ी में जो सीट्स दिए गए हैं, आगे के दो सीट आपको इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल सीट्स प्रोवाइड किए जाते हैं और पीछे के जैसे नॉर्मल सीट रहेंगे। आप लोग देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल सीट है। आप लोग को फुल्ली लेदर सीट गाड़ी में प्रोवाइड की जाती है। आप लोग कस्टमाइज़ कर सकते हैं लेदर का कलर, आप लोग चूज़ कर सकते हैं आपके सीट कलर। आप लोगों को black, beige and red colour का ऑप्शन रहता है, या फिर डार्क ब्राउन आप लोग कह सकते हैं, ये वाला कलर आप लोग देख रहे हैं। अगर दोस्तों सेफ्टी की बात करें तो दोस्तों आप लोग जानते हैं जर्मन कार्स की सेफ्टी में बहुत ही ध्यान रखा जाता है। गाड़ी की जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा रिजिड बॉडी स्ट्रक्चर है। गाड़ी में आप लोगों को ए बी एस प्रोवाइड किया जाता है, ई बी डी प्रोवाइड किया जाता है, व्हीकल असिस्ट कंट्रोल प्रोवाइड किया जाता है, ऑटोमेटिक ब्रेकिंग प्रोवाइड किया जाता है, एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल प्रोवाइड की जाती है। गाड़ी में आप लोगों को नाइन एयरबैग्स प्रोवाइड किए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, नौ एयरबैग्स मिलते हैं आपको इस गाड़ी में। इसके साथ साथ आपको और भी सारे फीचर मिलते हैं, जैसे कि ट्रैक्शन कंट्रोल, मोड चेंज, आप लोग मोड चेंज कर सकते हैं, sport mode, eco mode, comfort mode आप लोग के हिसाब से। इसके साथ साथ आप लोगों को एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल प्रोवाइड की जाती है एंड साथ ही साथ आप लोगों को पार्क असिस्ट प्रोवाइड की जाती है, जो पार्किंग के लिए आप लोगों को बहुत हेल्पफुल होती है। तो दोस्तों इतना ही था इस गाड़ी के इंटीरियर के बारे में और सारे फीचर के बारे में। अब बात करते हैं गाड़ी के सबसे मेन चीज़ जो है गाड़ी का इंजन। तो दोस्तों इसमें आप लोगों को पेट्रोल इंजन प्रोवाइड की जाएगी। डीजल इंजन के बारे में अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, पर हो सकता है मिल सकता है आप लोगों को, लेकिन पेट्रोल इंजन कंफर्म में आएगा आप लोगों को। आपको टू लीटर का पेट्रोल इंजन प्रोवाइड किया जाएगा, यानी कि टू थाउजेंड सी सी का four cylinder B S six petrol engine जो आपको प्रोवाइड करेगा two hundred forty eight horse power at five thousand R P M and जो आपको three hundred seventy newton metre of torque provide करेगा। दोस्तों गाड़ी जो आप लोगों को प्रोवाइड की जाएगी वो आप लोगों को seven speed dual clutch automatic transmission S tronics transmission के साथ प्रोवाइड की जाएगी India में। और दोस्तों ये गाड़ी जो है आप लोगों को ऑल व्हील ड्राइव में प्रोवाइड की जाएगी। इन दोस्तों आप लोगों का जो एवरेज फ्यूल कंजप्शन इस गाड़ी में होगा वो आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं थर्टीन के आसपास कंपनी क्लेम करती है। अब दोस्तों इस गाड़ी का जो फ्यूल टैंक आप लोगों को प्रोवाइड किया गया है वो आप लोगों को प्रोवाइड किया जाता है फिफ्टी फाइव लीटर के फ्यूल टैंक। दोस्तों इस गाड़ी में आप लोगों को जो बूट स्पेस प्रोवाइड किया जाता है वो आप लोगों को प्रोवाइड किया जाता है फोर हंड्रेड एटी लीटर का बूट स्पेस। तो दोस्तों इतना ही था ऑडी के ए फाइव के बारे में। आप लोग प्लीज़ कमेंट में बताएं ये गाड़ी आप लोगों को कैसी लगी एंड आप लोग कितना जो है इसका प्राइसेस एक्सपेक्ट कर रहे हैं India में। वैसे दोस्तों मैं इस गाड़ी का price जो है और इसका launch date जो है आप लोगों को वीडियो के एंड में बता दूंगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए।
तो दोस्तों, अब बात करते हैं इस गाड़ी के launch date की। अगर इस गाड़ी की launch date की बात करें तो इस गाड़ी को लॉन्च करने वाला है ऑडी नवंबर के एंड में 2020 में लॉन्च कर दिया जाएगा इसे इंडियन मार्केट में। जी हाँ दोस्तों, लास्ट वीक ऑफ नवंबर में इसे एंड कर दिया जाए, लॉन्च कर दिया जाएगा India में। अब दोस्तों, इस गाड़ी की प्राइसेस की बात करें तो इस गाड़ी की जो price होने वाला है वो आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Audi A6 से तो कम होगी, तो आप लोग कह सकते हैं कि इसकी price जो है, तो आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं इसकी प्राइसिंग जो है मिनिमम 48 लाख से शुरू होगा एंड टॉप मॉडल की प्राइसिंग आप लोगों को 65 से 70 लाख के आसपास हो जाएगी। ये दोस्तों मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ expected price and ex showroom price मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो दोस्तों, आज इतना ही था इस वीडियो में Audi A5 के बारे में। जैसे ही इस गाड़ी के बारे में और कोई इन्फॉर्मेशन सामने आती है, मैं आप लोगों को अपने चैनल में इसके सारे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूंगा। उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा एंड आप लोगों को बेल आइकन पर प्रेस कर देना होगा ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। And thank you friends for watching this video. Good bye, take care.